की हट मेरी कमसीन जवानी 18 यर ओल्ड है कोई कहे मैं कली हूं लगती कोई कहे की बोल्ड है आया इसे क्या तू देखे रहा है नीचे ज़ाक ज़ाक कि जब जब फराक उड़ता की जब जब फराक उड़ता भूजपुरी इंडस्टी की खबरे नई हो या पुरानी सारी जानकारी आपको मिलेगी किस पे सिर्फ और सिर्फ भुजपुरी कनेक्ट पे तो नमस्कार मैं नीजू और आज मैं आपको एक वार फिर से एक नया धम्माके दार इंटर्वु लेकर आया हूं कौन से हैं वो सिंगर और कौन से हैं वो एक्टर क्यूंकि नोंने बहुत कम समय में ना इंडस्टी में अपनी चाप छोड़ दिये और कल जिस तरीके से वो पार्टी किये ना भाईश साव पूरे इंडस्टी में ना भूचाल मच गया पार्टी की चर्चा भी भी हो रही 24 गंटे बीच चुके हैं लेकिन पार्टी की वीडियो और फोटोग्राप ने धमाल मचा लिया है कौन है सिंगर जानते होनी से तो सबसे पहले भाईया का हूँ अपने चैनल पर कौन से चैनल पर कनेक्ट पर स्वागत करते हैं भाईया स्वागत है आपका सबसे तो पहले जी तभी मेरे दर्सक मुझे देख रहे हुए उनको मैं हाथ जोड के परणाम करता हूँ मैं सिंगर प्रतिक मिस्रा कैसे हैं भीया पहले मैं एक दम बढ़िया हूँ भीया ये लाल-लाल वाले ड्रेस के क्या राज है लाल-लाल कहा डारे एक दम वैसे तो ड्रेस पहने का मुझे बहुत ही ज़्यादा सौक है तो ड्रेसिंग में खुद अपने आप से ही सिलेक्ट करता हूँ मुझे क्या पहनना है नहीं पहनना है कि το ए чуть हो हो फिल्म की शूटिं Carmelo या या अलबम की हो तो ड्रेस थोड़ा में कुछ और पहनना चाहता हूं ज ठीक है ड्रेस की बाते बात में लड़की कह रही है कि होट मेरी कमसीन जवानी 18 एर ओल्ड है कोई कहे मैं कली हूं लगती कोई कहे कि बोल्ड है ऐसे क्या तू देखे रहा है नीचे जहक जहक तरह उर्भायवा कहा था पर्तिक कि जब जब फराक उड़ता कि जब जब फराक उड़ता जय हो बाई साब देखा भायवा फराक उड़ा रहे हैं वो भी ऐसे ही और यह गाना नहीं देखा है ना तो यार जाओ यार फटापट प्रतिक मिश्रा यूटूब पर सर्च मारो गाने काफरे जाद हैं मिलियंस वाले वियव है भाया अब बात करींगे आपकी जीवनी स्टाट कैसे किया इस इंडस्ट्री में कदम कैसे रख्भा इंडस्ट्रीं में कादम तो सबसे पहले में यल्भम आपैके की म्यूजिक दिये थे आसीस बर्मा भिया कलो मेरे बढड़े भी आय थे बहुत बहुत बहतरीन इनसान है और उनके म्यूजिक के चहेते तुमझे लगता है कि भोजपुरी में सब कोई दासीस भीया बहुत अच्छे इंसान है तो उन्होंने इपने मेरा म्यूजिक बनाया था और बस तब ही से हमने गाना वाना गाया और आज तक गा रहें और दो फिल्मे भी मैंने कर लिया है जीससे आपने स्टार्ट किया तो आपको फैमली बैकग्ग्रांड, जिस तरीके से सप़ोर्ट किया या फिर पर क्यासे ये मतलब कदम रखने का तरीका आपको कैसे । लगा कि असुअ को जाना चाहिए एप फिल्ड में जानने के लिए तो मैं मतलब बच्पन से जब मैं पढ़ाई कर रहा था उसी टाइम से मुझे सौक था गानों का बट ये नहीं था कि मुझे भोजपूरी गाना ही गाना है क्योंकि उस टाइम तो भोजपूरी के लिए उतने जादे जो भी अपने अभी जो एस्टार है वही लोग कर रहे थे जो कि आपने मतलब सरकारी नौकरी आपको बता देता हूं सरकारी नौकरी छोड़के भाहिया गाईकी की फिल्ड में और लोग कहते हैं कि गायक नहीं बनना चाहिए भाई ऐसे लोगों से प्रेड़ना देनी चाहिए क्योंकि यह यही लोग है जो कि अच्छे गाने बनाते हैं और लोग सुनते भी है क्या कारण था कि आपने नौकरी छोड़ दी इतना प्रेम बिल्कुल संगीत से मुझे और सरकारी नौकरी भी में फोज में था उसके बाद मैं नौकरी छोड़ दिया क्योंकि मुझे संगीत से बहुत ज्यादा लगाओ था संगीत से ज्यादा लगाओ था तो अब मैं बात करूँ है कि आपको जो पहला ब्रेक राजा-राज-कुमार आया कैसे मिला किस तरीके से यह फिल्म डिरेक्टर एचे स्पाउंजी जो बनारस के है सांती फिल्म प्रोडक्शन तो उन्होंने यह फिल्म बनाया था राजा-राज-कुमार तो अरितेस भीया थे उसमें फर्स्ट लीड में तो एक्षिल्म जब में आया था बनारस तो उन्होंने ही मेरा स्टार्ट कि सुभास यादो सर हैं कल उन्होंने मेरे बड़े में आकर के चार चांद लगा दिया था रितेस पांडी जी के साथ पहला शौट देना और अक्षरा जी के साथ कमबाइन करना कितना डिफरेंट होता है जब पहला शौट एक नौन एक्टर आता एक एक्टर इंडस्टी में कितना डिफरेंट होता है पहली बार मैंने रितेस्विया के साथ काम किया बहुत अच्छे इंसान है वो अच्छा लगा उनके साथ काम करके काफी सपोर्ट करते हैं बहुत प्यार करते हैं भाईया हमको और अक्षरा जी के साथ मैंने काम किया अच्छा लगा उनके साथ काम करके मुझे इसा नहीं लगा कि हम उनसे पहली बार मिले है या पहली बार काम कर रहे हैं में में प्री माइंड हो के काम किया है सप्पोर्ट करते हैं डास्टी के लो कि मतलब एक ही सीनियर के जूनियर का रेगिंग च्ठप तो हम किसी को रिषय करेंगे तो नुजे तो रिस्पेक्ट देगा है तो ह। रितियस भियाथ बहुत मानते हैं बहुत प्यार करते हैं से वो छोटा भाई मानते हमको तो उन दोनों के साथ काम करके मुझे बहुत अच्छा लगा अक्षराज भी बहुत अच्छी है और बबली गल के साथ सेट पे भी मैं आ था शूटिंग भी लास्ट टाइम जो लॉकड़ॉन से पहले टाइटल कहां से लाते हैं पहला नंबर य कि लोग नाम रखते हैं जिसको जो अच्छा लगता हो फिल्म का रखता है तो मुझे हो सकता है कि वो मुझे देख करके बनाए होंगे कि तुम से अच्छा कौन है तुन्हों ने बनाया तुम से अच्छा कौन है रितू सिंग के साथ बबली गल बोला जाता है खेसाडी जी के वाला थी वाला कैसा केमिस्ट्री था आप लोग का बॉंडिंग इस तरीके का था रितु जी के साथ काम करके मुझे बहुत ही अच्छा लगा राजा राज कुमार के बाद जो मैं काम किया तुम से अच्छा कौन में तो रितु जी काफी सपोर्टेड अच्छा सपोर्ट करती है उनके साथ काम करके मुझे बहुत अच्छा लगा अभी हम बंबे गए थे तो उस फिल्म की दो संग थे उसका हम लो साथ में स्टूट किये काफी काफी अच्छा लगा उनके साथ काम करके मैं चाहता हूँ कि आगे भी जो मेरे फिल्मे आए तो मेरे साथ काम करें अब भी आप बात करेंगे इंडस्टी की इंडस्टी में भूचाल मचा हूँ है पता है ना खेसाडी बावू हो हो या फिर पवन भाईया हो या फिर रितेश पांडे गाने को लेके विवाद है, क्या कहना चाहेंगे, कुछ अब विवाद के लिए मैं क्या बोलूँगा, मैं सबसे पहले तो मैं विवादों में आता नहीं हूँ मैं थोड़ा अलगी हूँ, कौन क्या विवाद कर रहा है कि मैं जादे उसमें कमेंट करता हूं अपने अलग तरीके से गाता हूं और मुझे यह नहीं किसी के ऊपर कमेंट पास करना कि तुम यह तुम वो फलाना दिम का जो भी हो, मैं कुछ नहीं कहता हूं तो बस सब ठीक है यह बभवान अर्यान को लेके लोग कहते हैं कि गाने गा तो अइसा लगता है कुछको लोग है जो आदो पफे गानधा थे हो तो एतने सोच western करता है तो हम जादे दिल से नहीं ले तो यह एक सक दोभूला. के घूला दे लोग का सोसल मीडिया पर बोलते हैं कि भाव दोनों सब लड़ते नहीं है, सब एक दूसरे का पॉब्रिशिटी ए स्टांट होता है, कहीं ये भी तो नहीं है, सही है, हमको तो यही लगता है कि सब अपने अपने नंबर बढ़ाने के लिए एक दूसरे का कमेंट करते हैं, और चर्चा में आना चाहते हैं, तो हो सकता है, इसके वज़े से भी दूसरे पर लोग गाने गा रहे हैं, क्योंकि हम भी गाया है, तो इसमें तो हम बोल नहीं सकते कुछ, हम मैं खुदी गाया हूँ, मैं पंडित हूँ तो पंडित पर भी गाया हूँ, यादो पर भी गाया हूँ, गाने का बोल हो जाए भईयता, मेरा गाना है, साड़े तीन घंशा दूंजी के हाता में भाई सब साढ़े तीन बजए आते में जरूर मी लेंगे घंशाना सुनते हैं भाई सुनाइब या दिखा ना किया गना कोल के बार चलिए कोई बात ने गाना याद नी है यूटूब पे सर्च करो बाई साड़े तीन बज़े हाता में और आता में नहीं है तो सुनो जाके पटावट हाविया होली का प्रोजक्ट आ गिया होली का सीजान आ गिया होली का गानी की तियारी चल रही सारे लोग एक पर एक गाने आपने अभी तक छोडा मेरा गाना चूटा नहीं यूआ बड बहुत जल्ल्द आ जाएगा इस महीने तक म के सब्सक्राइब तोड़ा लेट हो गया है जितने भी मेरे दर्सक है उनको बहुत जल्द Holy सौंग मेरा सुनने को मिलेगा वेब कंपनी से टी अफ कंपनी से अच्छा दो कंपनिया से अपका बाला जी से भी है व्ल्ड वाइड से भी है बट ये स्पेसल मेरी कंपनी वेब और TF है और मेरा एक channel है प्रतिक मिस्रा Entertainment तो जितने भी मेरे मित्र हैं भाई लोग हैं तो आप लोग जा करके YouTube पे प्रतिक मिस्रा Entertainment को देखिये और सब्सक्राइब करिए मेरे channel को उसपे भी आप लोग को मेरे गाने सुनने को मिलेंगे कौने इस पर रिलीज किया है, कुछ है गुण-गुणायेंगे ज़रा अभी तो गाना मेरा उस पर रिलीज नहीं हुआ है इब अभी मेरा चैनल से प्रस्ट gena भी मेरा उस पर जायेगा चले कोई बात ने गाना जब जाएगा ना तो आप प्रतीक मिस्रा इंटेटेन्मेंट को जाके लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा आने वाली फिल्मों की बात करें तो कौन कौन सी लाइन अप पे है आपकी अभी आने वाली फिल्म तो अभी मेरा दिसंबर में फिल्म राजा राज कुमा रिलिज हुआ आप लोगों ने देखा बहुत सारा उसको प्यार दुरार भी मिला पिक्चर को और नेक्स पिक्चर मेरी तुम से अच्छा कॉन बहुत जल्द आने वाला है साइद होली तक सुनने में आ रहा है कि रिलिज होगा और आगे की जितनी भी फिल्में हैं उनकी प्लानिंग चल रही है तो हम जल्द बता देंगे सबको की मेरी कौन सी फिल्म की शूटिंग है श्टार्ट होने वाली है क्या कहने चाहेंगे प्रतीक मिस्तरा के स्टाइल में भुजपुरिया दर्सु अपने फैंस के लिए दो सब जेतना भी हमार भुजपुरी के भाई लोगबा भहिन लोगबा हम तहीं है कहें कि जैसे आप लोग सब का शपोर्ट करते हैं प्यार दुलार देते हैं वैसे ही परतीक मिस्तरा के प्यार और दुलार दी सब है भाई आप लोग के लिए कुछ अच्छा करके दिखाएगा और मैं चाहता हूँ कि भुजपुरी में कुछ अच्छा और कुछ नए अंदाज में ले करके आओ ताकि सब को लगे कि चलो कोई तो आया है भुजपुरी में एंट्री किया है तो मुझे अच्छा लगता है अपने भुजपुरी को आगे बढ़ते हुए देखके आज हमारा भुजपुरी बहुत ही आगे बढ़ गया है बॉलीवुट का टकर दे रहा है मुझे लगता है कि भुजपुरी चोड़ के लोग भुजपुरी देखना श्राट कर दिया है तो जहां भी हो हमारे देश के हर कोरे में भुजपुरी गाना बच रहा है तो ऐसे ही सब को भुजपुरी को प्यार दुलार असिरबाद देते रहे तेंकियु बेर